पाकिस्तान में उड़ा आलिया भट्ट की film गंगूबाई काठियावाड़ी का मजाक। पाकिस्तान के एक रेस्टोरेंट ने आलिया भट्ट की गंगूबाई काठियावाड़ी के एक सीन को ऐसी जगह पर इस्तेमाल किया जिसके बाद सोशल मीडिया पाकिस्तान के इस रेस्टोरेंट पर भड़क उठे। एक्चुअली गंगूबाई काठियावाड़ी में हम सब जानते हैं कि आलिया भट्ट ने प्रॉस्टिट्यूट का किरदार निभाया है और इसी दौरान इस film में एक सीन बताया गया है। ये वो सीन है जहां पर आलिया भट्ट कोठे के बाहर खड़ी होती है और हाथ से इशारा करके ग्राहकों को अपनी ओर कोठे में बुलाती है। इसी सीन को इस्तेमाल करते हुए इस पाकिस्तानी रेस्टोरेंट ने अपने रेस्टोरेंट का ऐड कर दिया और बताया कि मंडे को मेंस के लिए स्पेशल 25% डिस्काउंट है। लोगों को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई कि कैसे एक film के गंभीर सीन जो एक कहानी कहता है उसको अपनी रेस्टोरेंट को प्रमोट करने के लिए ये बहुत ही बेहुदा आइडिया इस रेस्टोरेंट ने इस्तेमाल किया है। सोशल मीडिया पर इस रेस्टोरेंट को बुरी तरह स्लैम किया और कहा कि ये क्या बेहुदगी है। स्विंग नाम की ये रेस्टोरेंट है जिसके बाइकॉट के नारे लग गए और लोगों ने कहा कि एडवर्टाइजिंग के नाम पर अब तुम और कितना गिरोगे। लोगों ने कहा इस एड को डिलीट करो, ये मार्केटिंग का बहुत ही बेकार आइडिया है। सोशल मीडिया पर इस तरह का बवाल उठने के बावजूद रेस्टोरेंट वाले के कान पर जू तक नहीं रेंगी और उन्होंने अपनी तरफ से ऐलान किया कि film में अगर कोई ऐसा सीन इस्तेमाल करे तो ठीक है, लेकिन रेस्टोरेंट के Promotion के लिए ऐसा सीन इस्तेमाल करो तो गलत है। कहीं ना कहीं आलिया भट्ट की ये film जो उनकी ज़िंदगी की सबसे खास film है उसका ये गलत इस्तेमाल हुआ है, ये सोशल मीडिया पर लोगों का कहना है। आपका क्या ख्याल है, क्या इस तरह से film के सीन को निकालकर रेस्टोरेंट को प्रमोट करना ठीक आइडिया है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।